मेरे इस तरीके के dual monitor setup को देख करके लोग ज़्यादातर आश्चर्यचकित हो जाते हैं, खासकर जब मैं एक screen को इधर से उधर अपने mouse को एक screen से दूसरी screen पर ले जाता हूँ। लेकिन यह एक बहुत ही सिंपल सी चीज़ है जिसके लिए आपके पास एक PC होना चाहिए, वह एक laptop भी हो सकता है और उसमें कम से कम दो display आउटपुट होने चाहिए। जैसे एक तो मेन display हो गई जिसमें आप monitor लगाओगे, या laptop है तो उसमें आपकी laptop की screen ही मेन display है, और दूसरा laptop जिसमें एक HDMI output port होना चाहिए। वहीं PC में मेन बोर्ड में किसी-किसी में एक से ज़्यादा port दिए जाते हैं, लेकिन हो सकता है आपके monitor में इस तरह का सेम port ना हो। Amazon पर आपको अलग-अलग तरह के कन्वर्टर्स मिल जाते हैं, जैसे VGA to HDMI या display port to HDMI। और अगर आपके PC में दूसरा port नहीं है तो आपको एक graphics card चाहिए होगा। अब बस अपने monitor को PC या laptop से जोड़ना है, यह secondary display अपने आप ही डिटेक्ट कर लेगा। और windows में आप नीचे यहाँ project option से इसको control कर सकते हो। Extend mode में multiple desktop बन जाएंगे और monitors को अलग-अलग number से अरेंज भी कर सकते हो।